आज मैं लेकर आई हूँ आलू और पोहे का इतना शानदार नाश्ता कि हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। दस मिनट में नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। तो आज हम बनाएंगे पोहे और आलू से एकदम मज़ेदार नाश्ता। यहाँ पर हमने आधे कप पोहे को लिया है। पोहे को हम अच्छे से वॉश कर लेंगे यहाँ पर। तो देखिए पोहे को हमने अच्छे से वॉश कर लिया। पाँच मिनट के लिए इसको ऐसे ही भीगने देंगे ताकि पोहा हमारा अच्छे से नरम हो जाए। तो पोहा हमारा अच्छे से नरम हो चुका है। अब चलते हैं इसकी दूसरी तैयारी करते हैं। यहाँ पर हमने एक बड़ी साइज़ का बोल लिया है। अब यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। आलू को हमने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है ताकि इसमें कोई बड़े-बड़े गुठले ना रहें। और जो हमने पोहे भिगोए थे अब वो भी हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पर आलू में हमने पोहे को डाल दिया है। अब यहाँ पर हमने थोड़े से यहाँ पर प्याज लिए हैं। एक मीडियम साइज़ के प्याज को हमने बारीक करके चॉप लिया है, चॉप करके लिया है। और एक गाजर को हमने कद्दूकस करके लिया है। यहाँ पर आप वेजिटेबल अपनी चॉइस के हिसाब से ले सकते हो। थोड़ा सा हमने यहाँ पर हरा धनिया लिया है। एक यहाँ पर हरी मिर्ची ली है हमने और थोड़ा सा हमने यहाँ पर जीरा लिया है। अब इसमें हम कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने स्वाद अनुसार नमक, चाट मसाला, गरम मसाला और थोड़े से हमने चिल्ली फ्लेक्स लिए। मसाले आप यहाँ पर अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। हमने इसमें चिल्ली फ्लेक्स भी डाले हैं और हरी मिर्ची भी डाली है। दो चम्मच यहाँ पर हमने चावल का आटा लिया है। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप दो चम्मच यहाँ पर बेसन भी ले सकते हैं या फिर कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर हमें इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। इसी चीज़, इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करना है। हाथों से हम अच्छे से मैश करेंगे तो एक डो की फॉर्म में आ जाएगा। तो इसको हम अच्छे से मसलते हुए अच्छे से डो की फॉर्म में लाएंगे इसको। तो हमें इसे एक डो की तरह तैयार करना है। अब इसमें हमें पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर बनाएं, बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता है ये। तो देखिए हमारा डो अच्छे से तैयार हो चुका है। अब यहाँ पर हमने एक कटोरी ली है जिसमें हमने थोड़ा सा एक से डेढ़ चम्मच जितना मैदा लिया है। इतना ही हम इसमें पानी ऐड करेंगे, उसकी एक स्लरी तैयार करेंगे। तो पानी और मैदे को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे यहाँ पर ताकि इसमें कोई गुठली ना रहे। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और थोड़ी सी हम यहाँ पर चिल्ली फ्लेक्स ऐड करेंगे। तो इस तरह से हमारी स्लरी तैयार है। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे अब हम। अब यहाँ पर हम इस नाश्ते को बनाने की तैयारी करते हैं। तो इस बाउल को हम साइड में रख देंगे। यहाँ पर हमने थोड़े से ओट्स लिए हैं जिनको हम बाद में काम लेंगे, तो इनको भी हम साइड से रख देते हैं। और अब हमारे नाश्ते को बनाते हैं। हाथों पे आप थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर लें और यहाँ से जितना बड़ा आपको नाश्ता बनाना उस हिसाब से इसमें से आप बोले और इसकी गोल गोल टिकिया टाइप पे आप बना सकते हैं। आप किसी भी शेप में इस नाश्ते को बना सकते हैं यहाँ पर। तो हम इसको यहाँ पर टिकिया वाला शेप देंगे गोल करके। तो इस तरह से हमने इसकी टिकिया बनाकर तैयार कर ली है। तो इसी तरह से हम सारे नाश्ते को बनाकर तैयार करेंगे। तो इस तरह की ही हमें सारी टिक्कियाँ बनानी है।
तो यहाँ पर देखिए हमने सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर लिया है। उधर हमने ऑयल भी गर्म होने के लिए रख दिया है। तो चलते हैं हम अब गैस की तरफ यहाँ पर, और इसमें हम स्लरी में इन नाश्ते को डिप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम इसकी ओट्स की कोटिंग करेंगे इसमें। तो देखिए ऑयल भी हमारा हल्का अच्छे से गर्म होने लगा है। तो अब हम इस नाश्ते को यहाँ पर पहले हम स्लरी में डिप करेंगे। तो इस तरह से हमें इसको स्लरी में डिप करना है पहले, उसके बाद हम इस पर ओट्स कोट करेंगे। आप डायरेक्ट ही इसी तरह भी इसको फ्राई कर सकते हैं, बिना स्लरी बिना ओट्स के। वो इस तरह से ये नाश्ता दिखने में भी काफ़ी अच्छा होता है और हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। बच्चों को काफ़ी पसंद आता है इस तरह के नाश्ते। तो इसी तरह से हम सारे नाश्ते को बनाकर फ्राई करेंगे यहाँ पर। तो इस तरह से हम जितने भी एक बैच में फ्राई होंगे इतने इसमें रख लेंगे और फ्राई करेंगे इतने को। तो इस नाश्ते को आप एक बार ज़रूर बनाएं, बहुत ही आसान रेसिपी है ये और ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो इनको हम मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई होने देंगे जब तक एक इनमें इनमें अच्छा सा कलर ना आ जाए। तो अब हमें एक तरफ से अच्छे से कलर आ चुका है, तो अब इनको हम पलट देंगे। तो इस तरह से हम सारे नाश्ते को यहाँ पर पलट देंगे और इनको आपको मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है। फ्लेम को आप ज़्यादा हाई ना करें। तो चार मिनट लगते हैं इनको फ्राई होने में, एक बैच को फ्राई होने में मीडियम फ्लेम पे। तो इस तरह से हम इस पर अच्छा सा कलर आने देते हैं, इसको अच्छे से फ्राई होने देते हैं। तो एक बार इस नाश्ते को आप ज़रूर बनाएं, बच्चों का आप लंच बॉक्स में इसको दे सकते हैं, सुबह नाश्ते में ले सकते हैं, इवनिंग snacks आप इसको बना सकते हैं। तो देखिए इन पर अच्छा सा कलर आ चुका है यहाँ पर। तो चलिए इस नाश्ते को अब निकाल लेते हैं हम, ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो इस नाश्ते को अब हम यहाँ पर प्लेट में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है, दिखने में भी हमारा नाश्ता काफ़ी अच्छा लग रहा है। जितना ये दिखने में अच्छा है उससे ज़्यादा ये खाने में बहुत टेस्टी है। तो इस तरह से आप इस नाश्ते को बना सकते हैं यहाँ पर। ज़्यादा सामान भी हमने इसमें इस्तेमाल नहीं किया है, कम इंग्रेडिएंट में हमने इतना शानदार नाश्ता बनाकर तैयार किया है। पोहे और आलू तो मतलब हर जगह आपको मिल जाएंगे, हर घर में ही अवेलेबल रहते हैं ये चीज़ें। तो मसाले आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें ले सकते हैं। सारा नाश्ता हमने अच्छे से फ्राई कर लिया। आप इसको चटनी, चाय, दही, हर किसी भी चीज़ के साथ ले सकते हैं। और एकदम बजट वाली रेसिपी है ये, एकदम आसान रेसिपी है। तो चलिए इसको टेस्ट करते हैं। काफ़ी टेस्टी नाश्ता हमारा बनकर तैयार हुआ है और ये अंदर तक अच्छे से फ्राई हुआ है हमारा ये नाश्ता। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए thank you so much.
ना कचौरी ना समोसा, इतना शानदार नाश्ता है कि कचौरी, समोसे, पकौड़ी खाना आप भूल जाएंगे जब एक बार इस नाश्ते को बनाएंगे। आलू और पोहे से बना हुआ इतना शानदार नाश्ता कि ऊपर से एकदम क्रिस्पी है, अंदर से एकदम सॉफ्ट सा नाश्ता है। तो चलिए इसकी वीडियो को अब हम स्टार्ट करते हैं। वीडियो का कोई पार्ट आप मिस ना करें, वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें। तो यहाँ पर हमने आधी कप यहाँ पर पोहे लिए हैं। आप पोहे पतले मोटे जो भी आपके पास अवेलेबल है वो पोहे ले सकते हैं। इनको हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो हमने इन्हें तीन से चार पानी से अच्छे से वॉश कर लिया। ये मोटा पोहा है, हमने इसमें हल्का सा पानी छोड़ा है ताकि ये अच्छे से हमारा गल जाए, पोहे अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब यहाँ पर हमने मीडियम साइज़ के पाँच आलू लिए हैं, इनको हम अच्छे से मैशर से मैश कर लेंगे। आप चाहें तो इनको ग्रेटर से भी ग्रेट कर लें। तो इनको हमें अच्छे से मैश करना है कि ज़्यादा मोटे आलू के चंक से इसमें ना रहें, ताकि हमारा नाश्ता एकदम कुरकुरा और एकदम अच्छा सा सॉफ्ट सा नाश्ता बनकर तैयार होगा। तो देखिए आलू हमने अच्छे से मैश कर लिए। अब जो हमने पोहे गलाए थे वो भी अच्छे से गल चुके हैं। तो पोहों को भी हम इसमें आलू में डाल देंगे यहाँ पर। तो हमने सारे पोहे इसमें ऐड कर दिए। अब यहाँ पर हमने एक छोटी साइज़ का प्याज लिया जिसको हमने बारीक चॉप करके डाला है। यहाँ पर थोड़ा सा स्वाद अनुसार हम नमक ऐड कर रहे हैं इसमें। थोड़ा सा हरा धनिया ऐड किया है हमने इसमें और थोड़ी सी हमने चिल्ली फ्लेक्स ली है। यहाँ पर हम हरी मिर्ची का भी इस्तेमाल कर रहे हैं और थोड़ा सा हमने गरम मसाला लिया है और थोड़ा सा चाट मसाला लिया है। चाट मसाले से इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। और थोड़ा सा हमने कुटा हुआ दरदरा मोटा धनिया का पाउडर लिया है और दो चम्मच यहाँ पर हमने चावल का आटा लिया है। चावल के आटे की जगह पर आप कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं। इससे हमारा नाश्ता एकदम कुरकुरा सा बनेगा। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे, हमें इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो देखिए हमारा अच्छे से हमने इसको डो के फॉर्म में कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पर आप मसाले अपनी टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। अब यहाँ पर हमने एक बाउल में दो चम्मच जितना मैदा लिया है। थोड़ी सी हम इसमें कलौंजी ऐड कर रहे हैं, थोड़े से हम ब्राउन वाले तिल इसमें ऐड करेंगे और थोड़ा सा हम इसमें हरा धनिया ऐड करेंगे और थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे इसमें अब हम। और यहाँ पर हमने थोड़ी सी चिल्ली फ्लेक्स ली है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे और पानी डाल के एक पतली सी स्लरी हमें तैयार करना है। ज़्यादा गाढ़ा हमें इसको बिल्कुल भी नहीं बनाना है। और इस तरह से हम इस नाश्ते को बनाएंगे। झटपट से बन जाता है, ज़्यादा टाइम इस नाश्ते में बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो देखिए हम हमारी स्लरी भी अच्छे से कंप्लीट हो चुकी है। इसको रखते हैं साइड से और अब हम हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और इसके बाद यहाँ पर हम इसको टिकिया की शेप में बना रहे हैं। इस नाश्ते में अगर आपको हरी मिर्ची पसंद नहीं है तो आप इसमें से हरी मिर्ची स्किप कर सकते हैं और जो भी आप अपने मनपसंद मसाले इसमें ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद है वो। और इस तरह से हम इसकी टिकिया बनाकर तैयार कर लेंगे यहाँ पर। तो इस तरह से हम सारी टिकियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए हमने सारी टिकियाँ बनाकर तैयार कर ली है। स्लरी भी हमारी कंप्लीट है। जब आप इसमें डिप करें इसको टिकियाँ को तो इसको आप हिला लें। तो चलते हैं, हमारा ऑयल भी अच्छे से गर्म हो चुका है।
तो देखिए ऑयल भी हमारा गर्म है, स्लरी को हम एक बार हिला देंगे क्योंकि मैदा नीचे जाके बैठ जाता है। तो आप टिकिया डालने से पहले इसको हिला लें। अब इस टिकिया को हमने स्लरी के में डाल दिया है, जो मैदे वाला घोल हमने बनाया था। अब इसको हम सावधानी से ऑयल में डाल देंगे। यहाँ पर आप ऑयल को अच्छे से गर्म करें, उसके बाद गैस की फ्लेम को आप मीडियम कर दें यहाँ पर। अब इसी तरह से हम इसमें टिकिया जितनी एक बैच में फ्राई होगी उतनी डाल लेंगे इसमें। और इनको हमें स्टार्टिंग में बिल्कुल भी पलटना नहीं है यहाँ पर। आप एक से डेढ़ मिनट बाद इनको पलटे ताकि एक इन पे अच्छा सा कलर आ जाए। तो अब देखिए एक से डेढ़ मिनट हो चुका है, इन टिकिया को अब हम अच्छे से पलट देंगे यहाँ पर। तो इस तरह से आप तीन से चार बार इनको अलटते पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लें मीडियम फ्लेम पे। तो इसी तरह से हमें इनको फ्राई करना है यहाँ पर। तो इनको दोबारा से हम अच्छे से पलट देंगे यहाँ पर। एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर से बनाएं, बहुत ही शानदार, बहुत ही टेस्टी नाश्ता है ये। तो इस तरह से हमने इसको तीन से चार बार पलटा है। एक बार और हम इसको पलट देंगे यहाँ पर कि एक इसमें अच्छा सा कलर आ जाए और ऊपर से हमारा नाश्ता एकदम सा कुरकुरा सा बनकर तैयार हो। तो आप देख सकते हैं हमारा नाश्ता अच्छे से फ्राई हो चुका है यहाँ पर। आप इसका टेक्सचर और कलर देख सकते हैं। तो इसको अब हम प्लेट में निकाल लेंगे यहाँ पर। तो इस तरह से इस नाश्ते को फ्राई होने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ढाई से तीन मिनट लगते हैं एक बैच को फ्राई होने में। तो इसी तरह से हम इस नाश्ते को प्लेट में निकाल लेंगे सारे को। आप इसको चाय, चटनी, केचप के साथ ले सकते हैं यहाँ पर। तो इसी तरह से जो बची हुई टिक्कियाँ थी उनको भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे यहाँ पर। वीडियो में आप यहाँ तक पहुँच ही गए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में इस नाश्ते की रेसिपी को ज़रूर से शेयर करें। इसी तरह से हमने बाकी नाश्ते को भी फ्राई कर लिया, इसको भी हम प्लेट में निकाल लेंगे यहाँ पर। आप इसको अपने बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं, सुबह नाश्ते में ले सकते हैं। एकदम से हमने इसको चटपटा और कुरकुरा नाश्ता बनाकर तैयार किया है। तो देखिए इसी तरह से हमने सारे नाश्ते को फ्राई कर लिया है, झटपट से बन जाता है, ज़्यादा टाइम इसमें बिल्कुल भी नहीं लगता है। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें। तो देखिए नाश्ता हमारा कंप्लीट है यहाँ पर। एकदम से कुरकुरा चटपटा सा हमारा नाश्ता बना है। मैं इसको आपको चेक करके भी दिखाऊंगी कि ऊपर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से एकदम मुलायम, एकदम सॉफ्ट नाश्ता हमारा बना है। तो आप इसको चाय, चटनी, केचप के साथ ले सकते हैं। आप इसकी आवाज़ से पता लगा सकते हैं कि हमारा नाश्ता एकदम से कुरकुरा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है ये। अगर आपका कोई भी सवाल है इस रेसिपी को लेकर तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much. मिलते हैं एक नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ।